फ्रेंग में तब्रेट्स आप देखे रे टेक निर्शिप चानल सुगास आज मैं आप लोग को मुबाइल का एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूँ ये सेटिंग आपको अपने मुबाइल में लाजिम से कर लेने चाहिए देखिए आप लोग अपने मोबाइल में Play Store से जो भी कोई software डाउनलोड करते हैं जो भी एप डाउनलोड करते हैं तो सभी एप और सभी software जो आपके मोबाइल के internal storage में सभी software डाउनलोड होता है लेकिन आज मैं आप लोग को एक ऐसा setting बताऊंगा मोबाइल का वो setting आप कर लोगे तो सभी software जो भी software आप Play Store से डाउनलोड करोगे तो सभी software जो आपके मोबाइल के SD कार्ण में वो software डाउनलोड होगा जो SD कार्ण आप अलग से अपने मोबाइल में लगा के रखते हैं वो SD का जो गए यार इससे क्या फैदा है तो देखिए इससे यही फैदा है जो आपके मोबाइल के इंटरनल स्टोरेज में जो भी application software रहता है वो डाउनलोड किये रहते हैं तो इसके जैसे जो आपका मोबाइल phone memory भरा रहता है और आपका मोबाइल जो बहुत हैंग करेगा बहुत से लगा के रखिए वह सभी एप जो डाउनलोड होगा सभी शोफटर डाउनलोड होगा तो इससे जो आपका मोबाइल जो एकडम फास्ट चलेगा स्लोर नहीं चलेगा हैंग नहीं करेगा तो आपको लाजिम से यह सेटिंग करने चाहिए इस अब हमें कैसे करना यह कौन सा सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में अल बेल आइकन घंडी को प्रेस कर लिजिए तो चले फिर कुछ नया सिख लेते हैं तो चले मैं आप लोग को बता देता हूं वह कौन सा सेटिंग हम करेंगे अपने मुबाइल में तो जो भी सोफटर हम अपने मुबाइल में प्ले सबसे उपर में देखें लिखा हुआ है अबाउट फून आपको दिख रहा है यहां पर देखें अबाउट फून लिखा हुआ है तो यहां पर हम अबाउट फून पर किलिक कर लेते हैं और अगर आपका मुबाइल रेडमी का है माय का मुबाइल है तो यहां पर जो आपको mobile का developer option जो है निकल के आ जाएगा इनेबल हो जाएगा तो चलिए हम यहाँ पर 15 बार ऐसा क्लिक कर लेते हैं वह एक दो तीन करके ऐसा नीचे में आएगे और यहाँ पर देखे आपको लिखा हुआ है developer option तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आप एकदम scroll करके ऐसा नीचे में आ जाए पूरे नीचे में आ जाए एकदम और इसके बाद यहाँ पर आपको देखे में फोरा जूम करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आपको देखे लिखा हुआ है फोर्च अलाओ एप्स ऑन एक्स्टर्नल तो यहाँ पर यह बटन जो अभी आफ है तो यह बटन को जो आपको आपको आउन कर देना है चालू कर देना है तो चले हम यह बटन को जो ऐसा चालू कर दे आउन हो गया अब इसका फैदा आपको यह होगा जो अब यह बटन ऑन है तो आपका मोबाईल में जो भी कोई सॉफ्टर अवा प्ले स्टोर से डाउनलोब करोगे तो वह सभी सोफ्टर जो आप کے मुबाईल के सिथा वह सॉफ्टर डाउनलोड होगा ना के इंतर्नलण इस्टोरेज में आपके फून मेमरी में वो शॉफ्टर डाउनलोड नहीं होगा तो इसका फायदा आपको बहुत है क्योंकि देखिए अगर आप अपने मोबाइल के इंटर्नल इस्टोरेज में सभी शॉफ्टर को डाउनलोड करते हैं तो आपका मोबाइल जो हैंग होगा श आपको बहुत ही बेनेफिट होने वाला बहुत ही फायदा होगा तो चले फिर कोई नेक्स्ट वीडियो में मिलते फिर